अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. Hopefully आप सब ठीक ठाक होंगे और आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी बहुत इजी सी और बहुत अमेजिंग सी रेसिपी जो है Oreo Icecream की। थ्री इंग्रेडिएंट रेसिपी है, ये काफ़ी हिट रेसिपी है मेरी, बट मैं इसे शेयर नहीं कर सकी थी, but finally here it is. आपको इसके लिए चाहिए तीन चीज़ें, जिसमें है ओरियो, ज़ाहिर सी बात है ओरियो तो हमें चाहिए होंगे, with cream and condense milk. Cream मैंने यहाँ टू कप लिया है, टू कप क्रीम होगी तो वन कप आपने कंडेंस मिल्क लेना है, इसका ये रेशियो होगा। और ओरियोज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको कितने पसंद हैं। मैंने सारे ओरियोज़ को इस तरह से क्रश कर लिया है, आप चाहें तो हाथ से कर लें, ईजी हो जाएगा, या फिर आप कोई हैमर की मदद से भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने सबसे पहले बोल में निकालनी है क्रीम और हमें इसे करना है बीट। अगर आपके पास बीटर है तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं है तो आप इसे विस्क से या फोक से भी कर सकते हैं। आपने बस इसे थिक करना है, बट मेक श्योर कि ओवर बीटिंग भी ना कर दें, इतना कर दें कि ये अपने कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक कर ले और इसके बाद आपने इसमें कंडेंस मिल्क ऐड करना है। आप देख सकते हैं इसकी सॉफ्ट पीक्स बन चुकी हैं, इट मीन्स कि ये काफ़ी अच्छे से हमारी क्रीम बीट हो चुकी है। और मेक श्योर करें कि आपका जो बीटर है वो बीच बीच में इसे स्टॉप करें, वरना इस तरह से आपकी जो बीटर है वो ख़राब भी हो सकता है। ये भी एक टिप है, आपने इसे लगातार नहीं चलाना। अब मैं यहाँ कंडेंस मिल्क ऐड करने लगी हूँ। कंडेंस मिल्क मैंने ये बाहर से लिया है, अगर आप चाहें तो घर में ही बना सकते हैं, बहुत इजी है। आपको यूट्यूब पे कोई रेसिपी मिल जाएगी या नेक्स्ट मैं आपको आपके साथ वो रेसिपी शेयर कर दूँगी। बेसिकली ये मिल्क पाउडर से बनता है। यहाँ मैंने हाफ़ कप लिया है टू कप्स के साथ। जितना मीठा आपको पसंद है आप ऐड कर सकते हैं, बट ये बिल्कुल परफेक्ट रेशियो है अगर आपने ये वाली आइसक्रीम बनानी है रेसिपी। क्योंकि यहाँ मैंने व्हिपिंग यूज़ की है जो कि ऑलरेडी स्वीट होती है, इसलिए मैंने कंडेंस मिल्क थोड़ा सा कम रखा है। अगर आप कोई मिल्क पैक या ऑलपर्स की क्रीम यूज़ कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा कंडेंस मिल्क की क्वांटिटी ज़्यादा कर देंगे। अब है ये जो है ऑप्शनल है। यहाँ मैंने थोड़ी सी चॉकलेट सॉस, चॉकलेट सिरप जो होता है टॉपिंग, वो मैंने थोड़ी सी ऐड की है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो ये स्किप कर दें, कोई इतनी ज़रूरत नहीं है। या आपके पास न्यूटेला वगैरह है तो आप वो थोड़ा सा ऐड कर दें। साथ मैंने यहाँ सारे बिस्किट्स को ऐड कर दिया है और इसे हम फोल्ड कर लेंगे हल्के हल्के हाथों से, स्पैचुला से ही। कंसिस्टेंसी का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, ना ज़्यादा रनी हो ना ज़्यादा थिक हो, क्योंकि इससे हमारी आइसक्रीम परफेक्ट बनेगी। उसकी जो हमें आइसक्रीम बाहर जैसे टेक्सचर लगता है वो इसी से बनेगा। सेकेंडली यहाँ अब मैंने ले लेना है एयर टाइट बॉक्स। इस तरह का आपने कोई बॉक्स लेना है, डीप हो ज़्यादा तो अच्छा है, और इस तरह का हो जिसमें एयर अंदर ना जाती हो। अब मैं सारी आइसक्रीम इसमें निकाल लूँगी, आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने निकाल ली है और इसे फ्लैट कर देंगे, साथ साथ इसे टैप भी कर देंगे ताकि इसके जो एयर बबल्स हैं वो सारे हट जाएँ। एयर बबल्स होंगे तो उसमें बर्फ़ जमने जमने का एक होता है जो कि बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ऊपर से मैंने मज़ीद ओरियोज़ ऐड कर दिए हैं, आपको पसंद है तो आप ऐड करें। साथ थोड़ी सी टॉपिंग ऐड की है और यहाँ मेरी आइसक्रीम हो चुकी है रेडी। अब मैंने इसे यहाँ पे क्लिंक लगा के रैप कर लेना है, इससे भी होगा कि आपकी एयर इसमें अंदर नहीं जाएगी। अब आपने इसे कवर करके फ्रीज़र में रख देना है, ओवरनाइट के लिए रखेंगे तो बहुत अच्छा है। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप at least six to eight hours के लिए रखें ताकि वो बिल्कुल अच्छे से हमारी आइसक्रीम बन जाए।
After eight to nine hours हमारी आइसक्रीम बिल्कुल रेडी हो चुकी है। मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी जम गई है ये और इसको जितना आप टाइम देंगे उतना अच्छा है और जिस तरह से मैंने रैप करके रखा था इससे इसमें एयर नहीं गई तो ये बिल्कुल भी इसमें बर्फ़ नहीं जमी। अब आपने स्कूप की मदद से इसे निकाल लेना है, आप चाहें तो ऐसे भी निकाल सकते हैं और इसे सर्व करें टॉपिंग के साथ विद ओरियोज़ और बहुत अच्छी सी आपकी आइसक्रीम रेडी हो जाएगी। आप चाहें तो ईद पे बना सकते हैं, ये कोई मीठा हो तो बहुत इजी है। एक दिन पहले बना के रखने ज़्यादा बेटर है या सुबह बना लें तो आपको रात में सर्व करना है तो बहुत अच्छा एक डेजर्ट रहेगा साथ। सो, आज की रेसिपी ये थी। आई होप आप सबको अच्छी लगी होगी। बहुत ईजी पीजी सी रेसिपी है। आप सब ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करेगा। मुझे Instagram पर फॉलो करना ना भूलें। एंड yeah don't forget to like comment and subscribe my channel. Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।